नमस्कार, मैं tarun verma और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में आपसे अपनी पिछली वीडियो को आगे बढ़ाते हुए सेकंड पार्ट में डिस्कस करूंगा कि कैसे बच्चे अलग-अलग Age group में अपने parents के Divorce के लिए अलग-अलग तरह के इमोशनल, साइकोलॉजिकल और फिजिकल सिम्टम्स दिखाते हैं और कैसे parents के Divorce का बहुत ही नेगेटिव और बहुत ही स्ट्रेसफुल इम्पैक्ट पड़ता है बच्चों पर। और parents और आसपास के लोग बच्चों में इस स्ट्रेस के साइन को, इन सिम्टम्स को कैसे पहचान सकते हैं, कैसे वो देख सकते हैं कि बच्चे क्या फील कर रहे होंगे, किस दौर से, किस मेंटल स्टेट से गुजर रहे होंगे और उनके बिहेवियर और उनके सिम्टम्स को वो कैसे Divorce की वजह से होने वाले सिम्टम्स या रिएक्शंस के तौर पर पहचान सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इन्फेंट और टॉडलर जो होते हैं, मतलब जो बच्चे 3-4 साल तक की उम्र तक होते हैं, उनको अपने parents के साथ कांटेक्ट में एक कंसिस्टेंसी चाहिए, क्योंकि इस उम्र में बच्चे अपने इनिशियल अटैचमेंट फॉर्म करते हैं अपने प्राइमरी केयर गिवर से, मतलब जो कि पेरेंट होता है और ज़्यादातर मामलों में वो मदर होती हैं। पर क्योंकि बच्चा पहली बार अपने सोशल वर्ल्ड से कांटेक्ट बना रहा होता है, इसलिए कोई भी सिग्निफिकेंट एल्डर पर्सन जो कि उसके एनवायरनमेंट में है, बच्चा उनके साथ एक डीपर इमोशनल रिलेशन बनाता है। अगर ऐसे में डेली रूटीन्स काफ़ी अनप्रिडिक्टेबल होंगी, parents के बीच काफ़ी हॉस्टिलिटी, काफ़ी गुस्सा और नफरत होगा, काफ़ी खींचतान चलेगी और बच्चा कभी एक तो कभी दूसरे पेरेंट के साथ रहेगा और दोनों parents क्योंकि अलग-अलग माहौल में अलग-अलग तरह से बच्चे के लिए रिस्पॉन्स देंगे, उसकी ज़रूरतों पर अलग-अलग तरीके से अवेलेबल होंगे या रिएक्ट करेंगे, और साथ ही इस पूरे इमोशनल माहौल में बच्चा एक बड़े स्ट्रेसफुल और बड़े शोर शराबे वाले एनवायरनमेंट के साथ बार-बार एक्सपोज होता रहेगा। तो ऐसे में बच्चे का जो साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है वो कई अलग-अलग फॉर्म्स और बिहेवियर्स के रूप में बाहर आ सकता है, कई तरह से अलग-अलग तरह से स्ट्रेस बच्चे में पनप सकता है। जब इन्फेंट मतलब करीब 1 से 2 साल तक के बच्चे जब डिस्ट्रेस में होते हैं, परेशान रहते हैं, क्योंकि उनकी जो एक रूटीन है वो कंसिस्टेंट रूप से नहीं चल रही है, क्योंकि पेरेंट जो है, जो प्राइमरी केयर गिवर है, वो कंसिस्टेंट रूप से अवेलेबल नहीं है या वो उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं कर पाता है, तो ऐसे में बच्चे में नींद को लेकर, खाने पीने को लेकर और डाइजेशन को लेकर काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने में आ सकती हैं, या बच्चे बहुत ही रोने वाले, बहुत ही शोर मचाने वाले हो सकते हैं। टॉडलर्स मतलब 3-4 साल तक के बच्चे भी इसी तरह के सिम्टम्स दिखा सकते हैं, पर इसी के साथ उनमें बहुत ही आलस, मतलब लेथार्जिक हो सकते हैं, टेम्पर टेंट्रम्स बहुत दिखा सकते हैं, रात में उनको सोते वक्त बहुत भयानक सपने आ सकते हैं और साथ ही वो रिग्रेसिव बिहेवियर्स दिखा सकते हैं। मतलब चार साल का बच्चा ऐसे एक्ट कर सकता है जैसे कि एक या दो साल का बच्चा रिएक्ट करता है। मतलब बहुत ज़्यादा रोना, बहुत ज़्यादा अपने पेरेंट्स के साथ चिपकना, क्लिंग करना, अंगूठा चूसना, नाखून चबाना, कुछ इस तरह के बिहेवियर्स भी दिखा सकते हैं। दो और तीन साल के बच्चे, मतलब अपने टॉडलर स्टेज पे बच्चों में अक्सर इस डिवोर्स प्रोसेस को हैंडल करने में डिफ़िकल्टी दिखाई दे सकती है। मतलब वो कुछ डिफ़िकल्ट बिहेवियर्स डिस्प्ले कर सकते हैं। वैसे तो बच्चे इस Age group में धीरे धीरे इंडिपेंडेंट होने के प्रोसेस में आगे बढ़ रहे होते हैं, मतलब वो अब काफ़ी सारे ऐसे डे टू डे लाइफ के काम करने लगते हैं जिसमें वो इंडिपेंडेंटली कर रहे हैं, जिसमें कि उनको पेरेंट की बहुत ज़्यादा हर समय ज़रूरत नहीं है, जो कि उसको एक डेढ़ साल दो साल तक की उम्र तक बच्चे को जैसे ज़रूरत होती है। पर फिर भी बच्चे में बहुत सारी डिपेंडेंसी नीड्स होती हैं। फिर भी बहुत सी चीज़ों के लिए बच्चा अपने माँ बाप पर या अपने आसपास के लोगों पर निर्भर होता ही है। खासकर कि ये चीज़ तब और भी ज़्यादा देखने में आती है जब बच्चा ऐसा पाता है कि कोई एक पेरेंट जो कि उसके साथ सारा वक्त मौजूद था, हर समय उसके आसपास रहता था, जिसे वो देख सकता था, जिसे वो अप्रोच कर सकता था, वो अचानक से गायब हो जाता है। अचानक से एक या दो दिन उसको नहीं दिखाई देता क्योंकि उसको कस्टडी के लिए शायद पापा के पास भेजा जा रहा है या मम्मी के पास भेजा जा रहा है। तो ऐसे में बच्चा पाता है कि उस पेरेंट की सडन एब्सेंस की वजह से वो उस सेपरेशन को टॉलरेट नहीं कर पाता और उसके लिए वो बड़ा भयानक एक्सपीरियंस हो जाता है, या हो सकता है ज़्यादातर केसेस में। और स्पेशली ये एक्सपीरियंस और भी ट्रॉमेटिक तब हो जाता है जब दूसरा पेरेंट जिसके पास बच्चा कुछ ही समय के लिए गया है वो अगर उसे ठीक से हैंडल ना कर पाए या बच्चे की ज़रूरतों को ठीक से समझ ना पाए, क्योंकि वो पेरेंट बच्चे के साथ ज़्यादातर नहीं रहता, इसलिए थोड़ा टाइम रहने की वजह से वो बच्चे की ज़रूरतों को और बच्चे के टेम्परामेंट के अप्रोप्रिएटली रिएक्ट करना नहीं जानता। तो ऐसे में बच्चा बहुत ट्रॉमेटाइज हो सकता है। बच्चे में कुछ इस तरह के सिम्टम्स आ सकते हैं जैसे कि बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन हो सकता है, गुस्सा हो सकता है, टेम्पर टेंट्रम्स बच्चे दिखा सकता है और जैसा कि बताया कि रिग्रेस कर सकता है, मतलब कि बहुत ही जिद्दी हो सकता है या बहुत ही बचपना दिखा सकता है। इनफैक्ट कई बार बच्चों में जो टॉयलेट ट्रेनिंग के जो स्किल्स आ जाते हैं वो भी लूज़ हो जाते हैं, वो भी खो जाते हैं और बच्चा जो है वो अपने कपड़े गीले करने लगता है, गंदे कर देता है और बताता भी नहीं है। इसी के साथ जो बहुत कॉमनली एक सिम्टम कह लीजिए या एक रिएक्शन जो देखने में आता है वो ये कि बच्चे को सेपरेशन एंजाइटी होने लगती है उस पेरेंट से जिसके साथ वो ज़्यादातर समय बिताता है। तो थोड़े टाइम के लिए जब वो दूसरे पेरेंट के पास जाता है तो ऐसे में वो बहुत ही परेशान और बहुत ही इनसिक्योर हो सकता है।
तीन से पाँच साल तक के बच्चे जो होते हैं उनमें parents के लॉस की सेंस इतनी नहीं होती, वो नहीं समझ पाते कि पेरेंट के लॉस का क्या मतलब होता है या उन्होंने कोई पेरेंट को खोया है, वो इसको कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाते, नहीं समझ पाते। और ऐसे में वो कई सारे जो इंसिडेंट हो रहे होते हैं फैमिली में, उसका कॉज, उसका रीज़न खुद को ठहराने लगते हैं। बच्चे ऐसा सोच सकते हैं या उनके मन में ऐसा आ सकता है कि पेरेंट का जो इमोशनल स्ट्रेस, एंगर, फ्रस्ट्रेशन जो है, यहाँ तक कि Divorce भी जो है वो उन बच्चों का फॉल्ट है। रिग्रेशन इस स्टेज पर भी कंटिन्यूड रहता है और कई सारे डेवलपमेंटल माइलस्टोन जो बच्चे ने अचीव किए थे वो ऐसा लग सकता है कि वो खो गए हैं। जैसे कि नींद में बच्चे को परेशानी हो सकती है, खाने पीने में बच्चा बचपना दिखा सकता है, मोटर एक्टिविटी मतलब फिजिकल एक्टिविटी रिड्यूस हो सकती है, लैंग्वेज में, टॉयलेट ट्रेनिंग में उसमें चेंजेस आ सकते हैं। इमोशनली बड़ा ही डिपेंडेंट बच्चा दिखाई पड़ सकता है और सोशल रिलेशनशिप्स भी बच्चे की इफेक्ट हो सकती हैं। बच्चा थोड़ा आइसोलेटेड हो सकता है या सोशली बड़ा ही अनस्किल्ड दिखाई पड़ सकता है। बहुत ज़्यादा बच्चा अपने किसी पेरेंट के साथ क्लिंगिंग बिहेवियर दिखा सकता है, मतलब बड़ा चिपकने लगता है, या जब वो पेरेंट उसे छोड़ कर जाता है या जब वो कहीं भी बाहर जाता है, भले ही वो घर से किसी पड़ोसी के यहाँ जाए, काम से जाए, तो ऐसे में बच्चा बहुत रोता है। इनफैक्ट कभी-कभी तो बड़ा अगर घर होता है या जैसे दो तीन मंजिल का घर होता है, तो ऊपर नीचे जाने में या एक कमरे से दूसरे कमरे में जाने में भी बच्चा बहुत चीख-चीख के रो सकता है। ऐसे में पेरेंट जो है वो बड़ा ही ज़्यादा परेशान हो जाता है, क्योंकि बच्चे को किसी अपने दादा दादी या किसी और घर में छोड़ना, नाना नानी के यहाँ, किसी अपने रिश्तेदार के घर छोड़ना या किसी फ्रेंड के यहाँ या किसी क्रेच में, किसी प्ले स्कूल में छोड़ना बेहद मुश्किल हो सकता है पेरेंट के लिए। ये जो बच्चा जो प्री स्कूल में होता है या नर्सरी प्रिपेरेटरी स्कूल में जो होता है, ऐसे में वो बच्चा काफ़ी एंगर दिखा सकता है और काफ़ी हाइपर एक्टिव दिखाई पड़ता है। इसके बाद पाँच साल या उससे थोड़े बड़े बच्चे जो कि अभी स्कूल जाना शुरू किए हैं, मतलब elementary school first second standard में जो अभी उनका एडमिशन हुआ है, उनमें अपने अंदर कॉम्पिटेंस और मास्टरी की फीलिंग्स को डेवलप करने में काफ़ी स्ट्रगल महसूस हो सकती है। मतलब कि ये वो स्टेज होता है जब बच्चा बड़े सारे दूसरे बच्चों के साथ रहकर एग्ज़ाम्स में कॉम्पीट करना सीखता है, अलग-अलग एकेडमिक टास्क और स्पोर्ट्स के प्ले के टास्क में एक्सेल करना, जीतना सीखता है। ऐसे में उसके अंदर कॉम्पिटेंस की स्पिरिट डेवलप होती है। इन सब अलग-अलग डेवलपमेंटल और सोशल माइलस्टोन्स में बच्चे में काफ़ी कमी देखी जा सकती है और बच्चा काफ़ी हिचकिचाने वाला, हेजिटेट करने वाला, एंग्शियस और बड़ा ही बैकग्राउंड में रहने वाला दिखाई पड़ सकता है, जिसमें वो इनिशिएटिव्स नहीं लेता और दूसरों से अक्सर आइसोलेटेड फील कर सकता है।
यहाँ तक कि डिवोर्स प्रोसेस अगर इस टाइम पर इनिशिएट होता है या किसी तरह से चल रहा है और डिवोर्स के काफ़ी इंटेंस स्टेजेस आ चुके हैं जहाँ parents में काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो ऐसे में बच्चे में रिग्रेशन होगा, मतलब कि बच्चा वो सारे माइलस्टोन्स या अचीवमेंट्स जो पहले छोटी उम्र में दिखा चुका होगा, वो अब इस स्टेज पर बच्चा ऐसा दिख सकता है कि वो उन सब स्टेजेस या उन सब डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स को परफॉर्म नहीं कर रहा है। ऐसा लगता है कि जैसे बच्चा अब पहले जितना स्किल्ड था आज उतना स्किल्ड दिखाई नहीं देता। एंग्जाइटी उनमें बहुत हो सकती है, रेस्टलेस रह सकते हैं, मूडीनेस, चिड़चिड़ापन, टेंट्रम्स बहुत दिखाई दे सकते हैं और साथ ही सेपरेशन प्रॉब्लम्स भी दिख सकती हैं। स्ट्रेस, डिप्रेशन और एंग्जाइटी की ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये अक्सर फिजिकल सिम्टम्स के तौर पर भी दिखाई देती हैं, जैसे कि बच्चे में हेडेक, स्टमक एक या स्टमक की कोई प्रॉब्लम्स, मस्कुलर पेन, टायर्डनेस, इस तरह की प्रॉब्लम्स दिखाई दे सकती हैं। ऐसे जो सिम्टम्स हैं उनको साइकोलॉजिकली इस तरह से समझा जाता है कि ये बच्चे का एक अटेम्प्ट है, मतलब एक अनकॉन्शियस अटेम्प्ट है जिसमें कि वो अपने parents या अपने जो भी केयर गिवर्स हैं उनके साथ ज़्यादा कांटेक्ट बनाने की उसके अंदर इच्छा होती है, और क्योंकि वो इच्छा पूरी नहीं हो रही होती इसलिए बच्चे में एंग्जाइटी, स्ट्रेस के सिम्टम अक्सर फिजिकल रूप में, फिजिकल फॉर्म में दिखाई देते हैं। इस टाइम पर डिवोर्स के अलावा parents का रीमैरी कर लेना, दोबारा से किसी नई रिलेशनशिप में सेटल हो जाना, किसी नए घर में नए parents मतलब स्टेप parents के साथ एडजस्ट करना, या किसी भी तरह से सेपरेशन हो जाना एक पेरेंट से और अपने ग्रैंड parents या अपने अंकल आंट के साथ रहना, ये सारे बच्चे के लिए काफ़ी स्ट्रेसफुल सोर्सेज हो सकते हैं। इनसे बच्चा काफ़ी परेशान और काफ़ी एंग्शियस दिखाई पड़ सकता है। फोर्थ फिफ्थ क्लास के बच्चे, मतलब जो 9-10 साल के बच्चे होते हैं, इस उम्र के बच्चे में अक्सर अपने parents को लेकर काफ़ी गिल्ट और काफ़ी लॉयल्टी के इश्यूज देखने में आते हैं। मतलब ये बच्चा इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट से डील करता है कि वो किस पेरेंट को ज़्यादा प्यार करता है या कौन सा पेरेंट उस बच्चे को ज़्यादा प्यार करता है और उस बच्चे को किस पेरेंट की साइड जाना चाहिए। खासकर ये तब और भी ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाता है जब दोनों parents में से कोई एक या शायद दोनों इस जद्दोजहद में लगे हों कि बच्चे को अपनी साइड करना है और बच्चे को काफ़ी भड़काने में लगे रहते हैं और बच्चे के दिमाग में ऐसी बातें भरते हैं जिसमें वो दूसरे पेरेंट को हमेशा गलत और बुरा दिखाते हैं। तो कई बार डिवोर्स का जो प्रोसेस होता है वो बड़ा ही गंदा हो जाता है, जिसके अंदर एब्यूजेज, एंगर, शाउटिंग, फ्रस्ट्रेशन, ये सारा बहुत ही ओवर्टली, बहुत ही क्लियरली डिस्प्ले होता है, मतलब बहुत ही क्लियरली दिखाई देता है parents के बिहेवियर में, जिसका कि डायरेक्ट इम्पैक्ट बच्चे के ऊपर पड़ता है। और जब बच्चा घर में इन लड़ाइयों को जब सुनता है, देखता है, समझने की कोशिश करता है, तो अक्सर उसके मन में जो गहरे में विचार आता है वो ये कि वो किस पेरेंट के पास ज़्यादा खुश रहेगा या रहेगी और कौन सा पेरेंट उसे ज़्यादा प्यार करता है या करती है। तो ऐसे में बच्चे के मन में ये कॉन्फ्लिक्ट रहता है कि वो किस पेरेंट के प्रति अपना लगाव रखे और उनके प्रति वफादारी या लॉयल्टी रखे।
इस उम्र में बच्चे सैड, एंग्शियस कम दिखाई देते हैं और एग्रेसिव ज़्यादा दिखाई देते हैं। उनमें अपनी जो इमोशनल पेन की जो फीलिंग्स होती हैं, इमोशनल डिस्ट्रेस होता है, वो एंगर, गुस्से, फ्रस्ट्रेशन के रूप में ज़्यादा निकलता है, क्योंकि ये एक आसान ज़रिया बनता है उनके लिए, बच्चों के लिए अपने एनवायरनमेंट पे रिएक्ट करने के लिए, क्योंकि वो एक पेरेंट के लगाव में, एक पेरेंट के फेवर में आकर दूसरे पेरेंट के अगेंस्ट होने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में गुस्सा बहुत ज़्यादा इनमें दिखाई दे सकता है। क्योंकि इन बच्चों पर एकेडमिक डिमांड्स भी काफ़ी बढ़ने लगती हैं छोटी क्लासेस के मुकाबले, तो ऐसे में पेरेंट का ध्यान हटने से या किसी और तरह के स्ट्रेसेस की वजह से इनकी एकेडमिक परफॉर्मेंस काफ़ी पुअर होने लगती है और इनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस भी रिड्यूस होने लगता है। इसके बाद एडोलेसेंस का जो पीरियड आता है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रेसफुल और सबसे ज़्यादा पेनफुल और नेगेटिव हो सकता है, क्योंकि बच्चे के डेवलपमेंट के सभी एरियाज़ में इसमें इफेक्ट पड़ सकता है, चाहे वो सोशल हो, एकेडमिक हो, पर्सनल हो, इमोशनल हो, किसी भी तरीके के एरिया में, डोमेन में बच्चे की लाइफ इफेक्ट होती ही होती है। क्योंकि छोटी एज में तो बच्चे को फिर भी थोड़ा प्रोटेक्शन में किसी एक पेरेंट या ग्रैंड पेरेंट्स या कोई और दूसरे रिलेटिव्स के कंफर्ट में बच्चे को थोड़ा प्रोटेक्ट किया जा सकता है, पर एडोलेसेंस में बच्चा ज़्यादा वल्नरेबल होता है, ज़्यादा सेंसिटिव होता है, क्योंकि यही वो टाइम है जब बच्चा करीब करीब सारी चीज़ें बहुत एक्टिवली समझने की भी कोशिश करता है और काफ़ी हद तक कॉम्प्रीहेंड भी करने लगता है। उसमें सही गलत की पहचान डेवलप होने लगती है और ऐसे में जब वो ये देखता है कि कोई एक पेरेंट ज़्यादा गलत है दूसरे के खिलाफ, दूसरे के प्रति, तो ऐसे में उसके अंदर नफ़रत और गुस्सा कई गुना बढ़ जाता है उस पेरेंट के लिए जो कि किसी तरह से गलत करता हुआ दिखाई देता है। तो इस स्टेज में बच्चा एक पेरेंट की साइड लेता हुआ ज़्यादा दिखाई पड़ता है, पर क्योंकि उस बच्चे में काफ़ी डीप एक क्राइसिस हो रहा है और वो दोनों पेरेंट्स को किसी ना किसी तरह से साथ देखना चाहता है, उन दोनों को पसंद करता है, किसी ना किसी लेवल पर वो दोनों से आइडेंटिफाई करता है, तो ऐसे में बच्चा काफ़ी कंफ्यूज्ड दिखाई पड़ता है, क्योंकि कभी वो एक पेरेंट के फेवर में बहुत चला जाता है तो कभी किसी दूसरे पेरेंट के अगेंस्ट बहुत चला जाता है। इस स्टेज में बच्चा ना ही केवल इंडिपेंडेंट होने में आगे बढ़ रहा है, वो अपने में एक मैच्योरिटी डेवलप करने के प्रोसेस में भी आगे जा रहा है, साथ ही साथ उसमें ऑटोनॉमी के अलावा अपने चाइल्डहुड का लॉस की फीलिंग भी बहुत गहरे में अब पनपने लगती है, उसके इफेक्ट और भी ज़्यादा बच्चे को परेशान करने लगते हैं, क्योंकि अब बच्चा अपने पास्ट पे थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करने लगता है और उसको ऐसा लगता है कि उसका जो पास्ट है, जो बचपन है, वो बहुत ही स्ट्रेस के साथ, बहुत ही लड़ाइयों में बीता है, जिससे कि बच्चे में अपनी आइडेंटिटी को लेकर, अपनी इमोशनल सेंस और सिक्योरिटी को लेकर काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। ये वो स्टेज होता है जिसमें बच्चा ना ही केवल अपने एडोलेसेंट चैलेंजेस के साथ डील कर रहा होता है, साथ ही उसे पेरेंट्स के Divorce के साथ भी एडजस्ट करना पड़ता है। इस स्टेज पर पहले से भी कई गुना ज़्यादा बच्चे को emotional support, social support, love और बहुत गाइडेंस की ज़रूरत होती है दोनों पेरेंट्स से।
एडोलेसेंस में बच्चे ऐसा पाते हैं कि अब वो Divorce के प्रति, parents के अलग होने के प्रति अब वो काफ़ी बेटर तरीके से अपने को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं और कई नए तरीके वो डेवलप करते हैं जिसमें वो अपने parents के रिलेशनशिप और उनके पर्सनैलिटी को एनालाइज करने लगते हैं, उनको भी सही गलत बताने लगते हैं। साथ ही वो parents के इश्यूज़ में इन्वॉल्व भी होने लगते हैं और अगर फैमिली में बहुत ज़्यादा परेशानियां हों तो बच्चे ड्रग्स, अल्कोहल की गिरफ्त में भी आ सकते हैं और काफ़ी अनसेफ सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो सकते हैं। सेल्फ हार्म बहुत देखने में आता है इन बच्चों में, घर से भागने की या दूर रहने की इच्छा बहुत होती है और साथ ही किसी ना किसी तरह के की कोई कंडक्ट या कोई वायलेंट एक्टिविटी में जो कि क्रिमिनल नेचर की बन सकती हैं उनमें भी इन्वॉल्व हो सकते हैं। इस स्टेज में यह भी देखने में आता है कि बच्चे अक्सर एक पेरेंट के प्रति ज़्यादा अपना झुकाव रखने लगते हैं और वो कहीं ना कहीं एक पेरेंट को पसंद करते हुए उनके साथ ज़्यादातर रहने की इच्छा जताने लगते हैं। सबसे ज़्यादा जो डिफ़िकल्ट होता है बच्चों के लिए वो होता है कि जब पेरेंट दूसरे पार्टनर के साथ, एक नए पार्टनर के साथ रिलेशनशिप बना रहा हो, डेटिंग कर रहा हो या दोबारा से मैरिज करने के प्लान बना रहा हो, तो इस बच्चे के लिए इस सच्चाई को फेस करना और इस नए रियलिटी के साथ एडजस्ट करना बेहद मुश्किल हो जाता है। इस स्टेज में जो डॉक्टर्स के लिए, साइकोलॉजिस्ट के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंजिंग पार्ट होता है वो ये कि बच्चे के अंदर आने वाले मूड स्विंग्स, डिप्रेशन और एंजाइटी के रिएक्शंस को उसके अंदर आने वाले पर्सनैलिटी चेंजेस से डिफ्रेंशिएट करें, क्योंकि यही वो एज है जब बच्चे में पर्सनैलिटी चेंज भी आ रहा होता है और कई बच्चे जो कि किसी ना किसी तरह के पर्सनैलिटी डिस्टर्बेंस का शिकार होते हैं, चाहे बायोलॉजिकली हो या चाहे अपने एनवायरनमेंट से इन्फ्लुएंस की वजह से हो, उनमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक पर्सनैलिटी चेंज आता है जो कि कई तरह के, के इमोशनल या फिजिकल या इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट के फॉर्म में दिखाई दे सकता है, सिम्टम्स के रूप में दिखाई पड़ सकता है। तो जो बच्चे का रिएक्शन है वो Divorce को लेकर है, बच्चे में पर्सनैलिटी चेंज की वजह से है या बच्चे में किसी और वजह से स्ट्रेस के या इमोशनल प्रॉब्लम के सिम्टम आ रहे हैं, ये डिफ्रेंशिएट करना एक साइकोलॉजिस्ट और एक डॉक्टर के लिए काफ़ी चैलेंजिंग हो सकता है और ऐसे में डायग्नोसिस बनाने के लिए डॉक्टर्स को अक्सर काफ़ी टाइम भी लग जाता है। लाइफ के इस स्टेज पर डिप्रेशन या तो वो अपने क्लिनिकल सिम्टम्स की फॉर्म में दिखाई पड़ सकता है, जैसे कि नींद ना आना, कंसंट्रेशन कम होना, एनर्जी लो महसूस होना, थकान, फैटीग बना रहना, hopelessness, depressed mood, helplessness, worthlessness की फीलिंग्स आना, ये सब क्लासिकल सिम्टम्स हो सकते हैं। या डिप्रेशन ज़्यादा चिड़चिड़ापन होना, ज़्यादा एंग्जाइटी होना, दोस्तों से, फैमिली मेम्बर से विड्रॉ करना, सुसाइडल थॉट होना, या कुछ एक्टिंग आउट बिहेवियर्स जिसमें कि बच्चा बड़ा एग्रेसिव हो सकता है, रेकलेस तरीके से कुछ ड्रग्स या सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो सकता है या सेल्फ हार्म में इन्वॉल्व हो सकता है, ऐसे बिहेवियर्स भी दिखाई दे सकते हैं। तो डिप्रेशन अलग-अलग रूपों में, अलग-अलग फॉर्म्स में इस स्टेज में दिखाई पड़ सकता है।
अब फाइनली इस वीडियो में आगे बात करेंगे कि जो भी बच्चे स्ट्रेसेस के थ्रू गुजर रहे हैं, अपने parents के Divorce की वजह से काफ़ी इमोशनल और साइकोलॉजिकल सिम्टम्स दिखा रहे हैं, उनकी हेल्प कैसे की जा सकती है। तो ऐसे में सबसे पहला और सबसे ज़रूरी पार्ट होता है, या ये कहें कि शुरुआत में सबसे इंपॉर्टेंट होता है डॉक्टर्स, फिजिशियंस, साइकोलॉजिस्ट्स और साइकेट्रिस्ट के लिए देखना कि बच्चे की लाइफ में प्रोटेक्टिव फैक्टर्स क्या हैं और रिस्क फैक्टर्स क्या हैं। Divorce की वजह से कई बार दिखाई देने वाले सिम्टम्स इमोशनल या साइकोलॉजिकल या फिजिकल नेचर वाले, अक्सर लग सकता है कि ये सब डिप्रेशन हो रहा है, बच्चा जो है बहुत एग्रेसिव है, बच्चे में कोई डिसऑर्डर हो रहा है, जबकि हर बार ये सही नहीं होता। क्योंकि इस स्टेज में बच्चे काफ़ी इमोशनली रिएक्टिव हो सकते हैं, तो काफ़ी सारी उनकी जो Divorce प्रोसेस को लेकर जो रिएक्शन होती है वो उनके अंदर आने वाले किसी डिसऑर्डर या पर्सनैलिटी चेंज का इंडिकेटर लग सकता है। तो ऐसे में देखना होता है कि कौन से ऐसे प्रोटेक्टिव फैक्टर्स हैं, मतलब कि जेनेटिकली बच्चा किन तरीके की कंडीशंस के लिए प्री डिस्पोज्ड है, फैमिली में किस तरीके के पैटर्न और बिहेवियर रहे हैं, parents की पर्सनैलिटी कैसी रही है, parents का फाइनेंशियल और इकोनॉमिक और सोशल बैकग्राउंड कैसा रहा है, किस तरीके से बच्चा जो है इस पूरे Divorce प्रोसेस में गुजरा है, क्या उसके बिहेवियर पहले के रहे हैं, उसके एकेडमिक और सोशल बैकग्राउंड क्या रहा है। सारे ऐसे फैक्टर्स को देखकर एक साइकोलॉजिस्ट असेस करता है कि कौन से फैक्टर्स प्रोटेक्टिव हैं जो कि बच्चे के फ़ायदे में जाते हैं और कौन से ऐसे रिस्क फैक्टर्स हैं जो कि बच्चे को ज़्यादा नुकसान और ज़्यादा डिस्ट्रेस कंडीशन में ले जाने के लिए मजबूर करते हैं। तो parents के कॉन्फ्लिक्ट और Divorce के स्ट्रेस से बचने का एक सबसे अच्छा तरीका है कि बच्चे के प्रोटेक्टिव फैक्टर्स को आइडेंटिफाई किया जाए। इनफैक्ट हम ये कह सकते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला प्रोटेक्टिव फैक्टर तो यही हो सकता है कि parents के साथ बच्चे की काउंसलिंग की जाए और parents के आपसी कॉन्फ्लिक्ट और आपसी कलह को कम करने की तरफ फोकस किया जाए, जो कि सबसे पहला और ज़रूरी हिस्सा हो सकता है बच्चे के लिए एक इमोशनल और सोशल सपोर्ट देने का। साथ ही डिवोर्सिंग parents के लिए ज़रूरी होता है कि बच्चे को प्रॉपर इमोशनल वार्मथ दें, बच्चे को सहारा दें, बच्चे से रेगुलरली कम्युनिकेट करें, बच्चे के बिहेवियर्स और रिस्की प्रॉब्लम्स वाले इश्यूज़ को मॉनिटर करते रहें, बहुत ज़्यादा अथॉरिटेटिव मैनर में, स्ट्रिक्ट मैनर में बच्चे की पेरेंटिंग ना करें, बच्चे की इमोशनल नीड्स को नेग्लेक्ट ना करें और बच्चे के साथ एज अप्रोप्रिएट एक्सपेक्टेशंस करें। ऐसा ना रखें कि बच्चा 10-12 साल का है और बच्चे को बड़े-बड़े डिसीजन लेने के लिए मजबूर करें कि बताओ तुम्हें किसके साथ रहना है, पापा के साथ रहना है, मम्मी के साथ रहना है, और बच्चे पर बहुत सारा स्ट्रेस आ जाए जिससे कि बच्चा बहुत ही गिल्ट से भर जाए। तो इन सब चीज़ों से बचने की ज़रूरत है और बच्चे को हेल्प करनी पड़ेगी कि कैसे एज अप्रोप्रिएट मैनर में बच्चे के साथ बिहेव किया जाए, बात किया जाए, जो बच्चा समझ सकता है, ग्रेस्प कर सकता है, केवल वही बातें की जाएँ और बच्चे के अंदर आने वाले चेंजेस को भी प्रॉपर मॉनिटर करके एसेस किया जाए और सही टाइम पर उन्हें प्रिवेंट करने के लिए कदम बढ़ाए जाएं।
जब बच्चे के प्रोटेक्टिव और रिस्क फैक्टर्स को एसेस करके उन्हें मैनेज कर लिया जाता है तो बच्चे लॉन्ग टर्म में फ्यूचर में जब बड़े हो जाते हैं तो उनके एडजस्टमेंट इश्यूज कम होते हैं, वो ज़्यादा बेटर तरह से सोशली और प्रोफेशनली एडजस्ट कर पाते हैं और बेटर रिलेशनशिप्स बना पाते हैं। जबकि ऐसे पेरेंट्स जिनमें प्रोटेक्टिव रिस्क फैक्टर्स को एसेस करके मैनेज नहीं किया गया है और उनके पेरेंट्स जो हैं वो बड़े इनअटेंटिव हैं, मॉनिटर नहीं करते, लापरवाह हैं, नेगलेक्ट करते हैं, सपोर्ट नहीं देते या बहुत स्ट्रिक्ट और बहुत ही रूड हो जाते हैं बच्चे के साथ, ऐसे पेरेंट्स के बच्चे Divorce के बाद बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव और बहुत ही ज़्यादा इमोशनली वल्नरेबल हो जाते हैं, अनस्टेबल हो जाते हैं और लाइफ लॉन्ग किसी ना किसी तरह की प्रॉब्लम्स फेस करते हैं। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बहुत ज़रूरी है कि बच्चा दोनों पेरेंट्स के साथ अपना कांटेक्ट रखे Divorce के बाद। बहुत सारी स्टडीज़ ऐसा बताती हैं कि जिन बच्चों का Divorce के बाद अपने फादर के साथ रेगुलर कांटेक्ट है, वो बच्चे अपने फ्यूचर लाइफ में काफ़ी पॉजिटिव एडजस्टमेंट्स बना पाते हैं, उनकी एकेडमिक परफॉर्मेंस अच्छी होती है, वो अपने प्रोफेशंस बहुत ही मैच्योरली चुन पाते हैं, उनमें सक्सेसफुल हो पाते हैं और बहुत ज़्यादा उनकी लाइफ में प्रोफेशनल और सोशल फील्ड में फ्लक्चुएशंस नहीं होती, वो बहुत ज़्यादा डाइवर्ट नहीं होते, वो अपनी चॉइसेस, अपने डिसीजंस को बेटर वे में इम्प्लीमेंट कर पाते हैं। जबकि वो पेरेंट्स या ये कहें कि वो फादर जो कि अपने बच्चों से कनेक्टेड नहीं रहते, उनके बच्चे बड़े होकर बहुत ही पुअर एडजस्टमेंट पैटर्न शो करते हैं और साथ ही एग्रेसिव और बड़े वायलेंट नेचर के हो सकते हैं। इनफैक्ट बहुत सारी मेंटल हेल्थ कंडीशंस जिनमें से एडिक्शन प्रॉब्लम्स बहुत कॉमन होती हैं, ये उन बच्चों में डेवलप हो सकती हैं। फाइनल इस डिस्कशन को कंक्लूड करते हुए कहूँगा कि दो तीन तरीकों से बच्चों की काफ़ी अच्छी हेल्प मिल सकती है। अगर बच्चों में सही टाइम पर आइडेंटिफाई कर लिए जाएं ये सारे स्ट्रेस और डिप्रेशन और इमोशनल स्ट्रेस वाले सिम्टम्स, इनको प्रॉपर मॉनिटर करके इनको एड्रेस कर लिया जाए, बच्चे के अंदर sadness, anger, behavioural problems, separation anxiety, ये जो भी आपसे सिम्टम्स डिस्कस किए, अगर इन्हें पहचान कर सही टाइम पर डॉक्टर, साइकोलॉजिस्ट या साइकाइट्रिस्ट को दिखा दिया जाए तो बच्चों की काफ़ी अच्छी हेल्प हो सकती है और फ्यूचर तक, लंबे टाइम तक उसके लाइफ में आने वाले बड़े सारे वर्स आउटकम्स को बचाया जा सकता है। और ऐसा बड़ी सारी रिसर्चेज में ऑलरेडी बहुत अच्छे से दिखाया जा चुका है। मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल के साथ बच्चे का कांटेक्ट बनाना बेहद ज़रूरी हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर बच्चे को एक सेफ़ तरीका मिलता है अपने को एक्सप्रेस करने का, अपने फीलिंग्स और थॉट्स के बारे में बात करने का, अपने अंदर आने वाले बदलाव, चेंजेस, एंगर, फ्रस्ट्रेशन को एक्सप्रेस करके उन्हें समझने का, और किस तरह से बच्चा कोप कर सकता है इस प्रोसेस, इस प्रक्रिया से कैसे आसानी से बेटर तरीके से निकल सकता है, इसमें बच्चे की हेल्प हो सकती है।
ना ही सिर्फ बच्चे की, साथ ही parents की भी थेरेपिस्ट हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि वो parents को सही तरह से गाइड कर सकते हैं कि कैसे वो अपने इन कॉन्फ्लिक्ट और लड़ाइयों के बीच बच्चे को ना पीसें, बच्चे को ना नेग्लेक्ट करें, बच्चे के ऊपर किसी तरह के का जो ना चाहते हुए भी जो अत्याचार हो रहा है उसको कैसे बचाया जा सके, कैसे बच्चे में पॉजिटिव एडजस्टमेंट को बढ़ाया जा सके और divorce से पहले और divorce के बाद किन चीज़ों का ध्यान रखा जाए जिससे कि पेरेंट बच्चे के वेलबीइंग और इमोशनल हेल्थ को बेटर कर सकें, उसमें एक अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकें। अपने आपसी कॉन्फ्लिक्ट को भूलकर बच्चे के बेनिफिट और बच्चे के फ़ायदे में जो चीज़ें हो सकती हैं, जो एक्शंस लिए जा सकते हैं, उस पर ध्यान देकर parents आगे बढ़ें। इसलिए दोनों parents को ऐसे में काउंसलिंग में इन्वॉल्व होना बेहद ज़रूरी है। आमतौर पर एक ही पेरेंट, खासकर कि मदर ही है जो कि ऐसे में बच्चे को काउंसलिंग के लिए लाती हैं, जबकि ज़रूरी है कि दोनों parents किसी ना किसी तरह से इन्वॉल्व हों। ऐसे में ग्रुप थेरेपी या साइको एजुकेशनल स्ट्रेटजीज़ काफ़ी हेल्पफुल होती हैं या साइको एजुकेशनल ग्रुप्स काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, जिसमें वर्कशॉप्स के थ्रू, सेमिनार्स के थ्रू या ग्रुप इंटरवेंशंस के थ्रू parents को एजुकेट किया जा सके कि आपसी कॉन्फ्लिक्ट का, divorce का, सेपरेशन का बच्चों पर क्या असर पड़ता है, कैसे बच्चे डिस्टर्ब होते हैं, कौन-कौन से बच्चों के प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर सिग्निफिकेंट हो सकते हैं, parents के कौन सी बातें, कौन से एक्शंस, कौन से बिहेवियर बच्चों पर ज़्यादा इम्पैक्ट छोड़ते हैं, आपसी डायनामिक्स, parents के बीच के आपस के रिलेशनशिप्स कैसे बच्चे को स्ट्रेस दे रहे हैं, बच्चे के दिमाग में, बच्चे के मन और इमोशंस में divorce प्रोसेस में कैसी फीलिंग्स जनरेट हो रही हैं, कैसे बच्चा कॉन्फ्लिक्ट फेस कर रहा है, इन सब चीज़ों के इश्यूज़ के बारे में प्रॉपर डिस्कशन होना, प्रॉपर एड्रेस किया जाना, इनके लिए अवेयर होना parents के लिए बेहद ज़रूरी होता है। तो parents की वर्कशॉप्स और parents के ग्रुप सेशंस किए जा सकते हैं जिसमें कई सारे parents आपस में मिलके एक ही टॉपिक पर, एक ही मुद्दों पर डिस्कस करें और एक शेयर्ड कम्युनिकेशन के थ्रू एक इंसाइटफुल अप्रोच डेवलप कर सकें ताकि बच्चे के बेनिफिट में ज़्यादा से ज़्यादा बदलाव लाए जा सकें। दूसरे parents क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, ऐसे में एक अच्छा कंपैरिजन करके parents सीख सकते हैं कि उन्हें कैसा बिहेव करना चाहिए। दूसरों को देखकर लोग ज़्यादा जल्दी सीखते हैं, तो parents जब दूसरे parents को देखेंगे कि वो कैसे गुजर रहे हैं इस divorce प्रोसेस में, किन चीज़ों का वो ध्यान रखते हैं, कैसे वो खुद कोप कर रहे हैं और कैसे वो बच्चे को हेल्प कर रहे हैं, जब parents आपस में इस तरह के व्यूज़ शेयर करेंगे तो नेचुरली उनको काफ़ी गाइडेंस मिलेगी, डायरेक्शन मिलेगी और इंसाइटफुली वो बच्चे के लिए कुछ अच्छे कदम ऑटोमेटिकली उठा पाएंगे। क्योंकि parents के लिए इस स्टेज में और आगे भी बहुत ज़रूरी है कि बच्चे को प्रोटेक्ट करके रखें, बच्चे को सेफ फील कराएं और बच्चे में क्रिटिकल थिंकिंग की स्किल्स और उसके अंदर जो भी बदलाव आ रहे हैं वो डेवलप करने में उसको हेल्प करें। बच्चे की ज़रूरतों को, बच्चे की इमोशंस और सोच को नकारें ना, बच्चों को बच्चा समझ कर ना छोड़ें और अपने डिसीजंस उन पर थोपें ना।
और साथ ही उनको बलि का बकरा ना बनाएं, उनको इस्तेमाल ना करें। ये सब ज़रूरी होता है। तो इन सब चीज़ों पर डिस्कशन करके पेरेंट्स और बच्चे एक स्मूथ वे में, हेल्दी प्रोसेस में इस डिवोर्स प्रोसेस से गुजर सकते हैं और इस डिवोर्स को, इस सेपरेशन को काफ़ी emotion friendly, mental health friendly बना सकते हैं। ये डिस्कशन मैं यहीं समाप्त करता हूँ। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को दूसरे लोगों से भी शेयर करें जिनके लिए ये जानकारी ज़रूरी हो सकती है। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।